हेलो फ्रेंड, तो स्वागत है एक बार फिर से मेरे YouTube channel tech and sk electric में। आज की इस वीडियो में बात करेंगे हम community tab की। जिस किसी भी क्रिएटर के पास अगर 500 subscriber पूरे हो जाते हैं तो YouTube अपने तरफ से एक community tab का ऑप्शन प्रोवाइड कराता है। लेकिन अगर किसी किसी को नहीं भी होता है, नहीं भी मिलता है, तो उसे अप्लाई करना पड़ता है इसके लिए। तो वो किस तरह से अप्लाई करते हैं आज उसकी पूरी डिटेल आपको बताते हैं। आप ऊपर देख सकते हैं कि प्लेलिस्ट, चैनल, अबाउट, लेकिन community tab का कोई भी ऑप्शन नहीं है। तो चलिए आज इसकी पूरी सेटिंग के बारे में बताते हैं, किस तरह से इसका पूरा प्रोसीजर होता है, किस तरह से हम community tab को किस तरह से प्राप्त कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। तो फ्रेंड, आपने सबसे पहले क्रोम ब्राउज़र में जाना है। इसके बाद में आपने अपने चैनल पे जाना है। चैनल पे आके आपने डेस्कटॉप मोड पे कर लेना है। इसके बाद में अपने लोगो पे क्लिक करना है। तो आपको ये सारे ऑप्शन मिलेंगे। इसमें आपने योर चैनल पे जाना है। इसके बाद में आपने कस्टमाइज चैनल को क्लिक करना है। दोस्तों, जब आप यहाँ पे पहुँच जाएंगे तो आपको नीचे, सबसे नीचे सेटिंग का एक ऑप्शन दिख रहा होगा। मैं जूम करके दिखाता हूँ आपको। ये सेटिंग के ऑप्शन पे आपने क्लिक करना है यहाँ पे। तो यहाँ पे सबसे ऊपर आपको जो चैन, जो आपने ऑप्शन देख रहे हैं, जो आप दूसरे नंबर का चैनल का है, इस पर आपने सेलेक्ट करना है। इसके बाद में एडवांस सेटिंग को क्लिक करना है। तो दोस्तों, ये एडवांस सेटिंग में जो ये फीचर है, जो ये कोपा का एक फीचर है यस नो वाला, ये बच्चों के लिए है कि बच्चों के लिए नहीं है, तो इसमें आपने सेंटर वाले में क्लिक कर देना है, जिसमें लिखा रहता है no it's not made for kids, ये वाला ऑप्शन सेलेक्ट कर देना है। इसके बाद में अगर आपके सब्सक्राइबर हाइड हैं तो उनको भी अनहाइड कर देना है। नीचे की ओर जाएंगे जब हम, तो ये यहाँ पे एक ऑप्शन मिलता है ग्राहक संख्या का, तो यहाँ पे हमने टिक मार्क लगा देना है। और इसके बाद में नीचे जो आपको दिख रहा होगा सहेजें सेव पर क्लिक कर देना है। बस इतनी सी सेटिंग करनी है इसमें क्रोम ब्राउज़र में। इसके बाद में आपने एक मैसेज सेंड करना है यूट्यूब को, जो कि मैं आगे बताऊंगा आपको। सिर्फ इतनी सी सेटिंग है इसमें क्रोम में। इसके बाद में चलते हैं अपने यूट्यूब चैनल पे।
तो यूट्यूब को ओपन करते हैं और चैनल का यूआरएल ले लेते हैं, यानी कि चैनल का लिंक ले लेते हैं। इसके बाद थ्री डॉट में क्लिक करके हेल्प वाले ऑप्शन में क्लिक करके अब आपने यहाँ पे एक मैसेज टाइप करना है। मैं आपको बताता हूँ क्या मैसेज टाइप करना है। सबसे पहले आपने चैनल का लिंक डाल देना है, जैसे कि मैंने डाल दिया है। इसके ऊपर क्लिक करके फिर आपने एक मैसेज टाइप करना है, जो मैसेज इस तरह का होगा कुछ। I have completed 500 subscriber on my YouTube channel but community tab is not enable, so please provide me this feature as soon as possible. Thank you YouTube team. और आपने सेंड फीडबैक पे क्लिक कर देना है, सेंड कर देना है। तो गाइज ये पूरी सेटिंग हो चुकी है। तो गाइज अप्लाई करने के बाद में आपको एक से सात दिनों के अंदर community tab का ऑप्शन मिल जाएगा। तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ किस तरह का है। तो सबसे पहले आप अपने यूट्यूब चैनल को ओपन करेंगे और अपने योर अकाउंट में जाएंगे। तो आप यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मेरे चैनल पे community tab का ऑप्शन आ चुका है। मैंने दरअसल दो पोस्ट भी की हुई है, ये मुझे कल मिल गया था community tab का ऑप्शन। तो गाइज इसी तरह से आप भी इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं community tab के लिए। और अगर आपके मन में कोई भी सवाल हो, अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम आ रहा हो, अगर आपके जो ये टैब मिला है वो डिसेबल हो गया हो किसी कारणवश, तो भी आप पूछ सकते हैं कमेंट करके। और दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन को प्रेस करें, ताकि इसी तरह की नॉलेजेबल अगर कोई भी वीडियो अपलोड होती है तो सबसे पहले उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे। तो गाइज इसी के साथ मैं आपसे मैं विदा लूँगा, फिर, फिर मुलाकात होगी एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।